हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छी सी रेसिपी लेके आई हूँ आज बच्चों के पसंद का, तो जो बच्चों को बहुत पसंद है। छोले भटूरे के नाम पे बच्चे तो खुश हो जाते हैं और बड़ों को भी पसंद है, ऐसा नहीं है कि बड़ों को नहीं पसंद है, सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएँगे। तो जिसके लिए ले रहे हैं ये मैदा है 500 ग्राम, अगर कटोरी से माने तो ये हमारी कटोरी है, बड़ी वाली है, तो इसे हम दो कटोरी मैदा, तीन आलू ले लिए हैं उबाल के, छिलके हटा दिए हैं। बारीक वाला कद्दूकस लेंगे और सभी आलूओं को इस पर हम कद्दूकस कर देंगे। बिल्कुल बारीक हमें चाहिए, तो इस तरह से मैं बारीक वाले से ही कर रही हूँ। थोड़ा सा घसीटते हुए करूँगी, जो छोटा छोटा दाना वाना रहेगा वो भी इसमें हो जाएगा। तो हम इसे अच्छे से पहले कर लेते हैं कद्दूकस, उसके बाद आगे के प्रक्रिया स्टार्ट करते हैं। और ये जो दाना दाना रहेगा ना, इसे भी हम कर दिए हैं। देखिए अच्छे से हो गए हैं सारे आलू हमारे कद्दूकस हो चुके हैं। सो चलते हैं आटे पे, नमक डालेंगे थोड़ी सी। ये हमारा 50 ग्राम सूजी है, 500 ग्राम मैदा में 50 ग्राम सूजी हमने डाला, आधी कटोरी दही है और थोड़ा एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक चम्मच रिफाइन ऑयल और सारे को इसमें डाल देंगे। और आलू जो हमने कद्दूकस करके रखा है ये भी इसमें हम डाल देंगे। तो पहले हम इसे आलू से ही मिलाएंगे आटे में, अगर हमें ज़रूरत पड़ेगा तो हम पानी डालेंगे। तो बिल्कुल ये दही और आलू सारे मतलब गीले चीज़ हैं तो आटे में ज़्यादा हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हमें सॉफ्ट आटा लगाना है तो थोड़ा बहुत पानी की दो चार चम्मच की ज़रूरत पड़ेगी, इससे ज़्यादा पानी इसमें नहीं लगेंगे। तो आटा हम तैयार करते हैं इसलिए तो घसी मतलब इसे हम मसलते हुए करेंगे ताकि हमारा जो आलू वगैरह है अच्छे से घुल मिल जाए। तो पानी थोड़ा थोड़ा ही डाल के हम इसे दो दो चम्मच पानी ही डाल के और आटा तैयार करेंगे। कि आटा हमें ना तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करना है ना हार्ड करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करके रखेंगे तो ये फूलता है तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो फिर सही नहीं रहेगा। तो इस तरह से आटा जैसे हम पराठा वगैरह बनाते हैं ना, सेम वही आटा चाहिए हमें। तो इस तरह हमारा आटा हो गया है तैयार। तो देख सकते हो कि किस फॉर्म में है आटा। और लेंगे ये बाउल और इसमें रख देंगे आटा और थोड़ा सा ऊपर से लगा देंगे रिफाइन ऑयल इस तरह से, और इसे ढक के छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। सो एक घंटे हमारे हो चुके हैं और आटा देख के देख सकते हो कि बिल्कुल कटोरा जो हमने लिया था जिसमें रखा है बाउल में, ये बिल्कुल भर चुका था। और इसे हम अब स्लिप पे इस तरह मसलते हुए और इसे ठीक करेंगे थोड़ा सा और।
आटा तैयार करना बहुत ही थोड़ा सा भटूरे का रहता है मुश्किल, लेकिन हाँ बन जाता है तो बहुत अच्छा बनता है। अगर इस तरह से आप बनाओगे ना तो सौ परसेंट सभी को पसंद आएँगे और ये फूलता बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल आप मार्केट वाले बच्चे कहते हैं, बड़े कहते हैं कि मार्केट से छोले भटूरे मंगवा लेते हैं, पर जब इसे बनाओगे ना तो बिल्कुल भी मार्केट भूल जाओगे, इसी, इसे ही बनाओगे। तो इस तरह से आप बड़े छोटे में लोइयाँ तोड़ सकते हो, जैसा आपको पसंद हो, बड़ा या छोटा, गोल में या लंबे आकार में जैसा भी बेलना चाहो इसे बेल सकते हो। बिल्कुल सॉफ्ट आटा तैयार हुआ है। चाहो तो इसमें आप रिफाइन ऑयल लगा सकते हो, और अगर आपका मन है थोड़ा सा आटा लगाना तो आटा तो नहीं लगाना है गेहूँ का, हमें लगाना रहेगा इसमें मैदा, क्योंकि जब हम आटा नॉर्मल आटा लगाते हैं ना तो जब हम फ्राई करते हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता है हमारा भटूरे। तो आप अगर लगाना चाह रहे हो, आपसे ऑयल से नहीं हो रहा है, बिला रहा है, तो आप थोड़ा सा आटा इसमें मैदा लगा सकते हो तो हो जाएगा। अगर आपके पास चकला मतलब है जिस पे रोटियां बेलते हैं तो आप रोटी को मत घुमाइए, चकले को घुमाइए तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। पर मेरी आदत नहीं है, इसलिए मैं स्लिप पे ही बेल के तैयार कर दी हूँ। इस तरह उलट थोड़ा सा दबाते हुए इस तरह करने से भटूरे हमारे बहुत अच्छे से फूलते हैं। तो ये फूलना तो वैसे भी बहुत अच्छे हैं। तो ये देखिए बिल्कुल ये सॉफ्ट बनेंगे फ्रेंड्स। और इसे एक ख़ास बात इसमें ये है कि जैसे भटूरे वगैरह जब ठंडा हो जाता है ना तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ये ठंडा होने के बाद भी अच्छे लगेंगे। तो हमारे भटूरे देखिए फटाफट तैयार हो गए हैं। अब छोले भी है, भटूरे भी है, तो इसे भाई इंजॉय करिए और अपने बच्चों को खिलाइए। फ्रेंड्स आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मतलब भटूरे कब बना रहे हो, अगर बनाया भी था तो कैसा बना था, ये जानना मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो ये रहा हमारे भटूरे सारे।